नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सोनम और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Sonam's Lifestyle में। दोस्तों, फल खाना सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, पर फल खाने के साथ साथ घर में बना फ्रूट face mask अगर लगा लिया जाए अपने चेहरे पे तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी से चमकने लगेगी, एक ग्लोइंग निखार आपके चेहरे पे आ जाएगा। आज मैं बात करने वाली हूँ संतरा के बारे में। संतरा आपके सेहत के साथ साथ आपके चेहरे के लिए भी बहुत अच्छा है और इससे जो फ्रूट face mask आज मैं बनाने के लिए बताने वाली हूँ ये बहुत आसानी से बन जाता है। इसके लिए आपको एक रुपया भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, न तो आपको ढेर सारा समय खर्च करने की ज़रूरत है पार्लर में और ना ही ढेर सारा पैसा खर्च करने की ज़रूरत है। ये आपके घर में बहुत आसानी से बन जाता है अवेलेबल ईजिली प्रोडक्ट्स के साथ। तो दोस्तों, ये जो face mask है इसमें मैं यूज़ करने वाली हूँ ऑरेंज जूस। ऑरेंज जूस में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि आपके चेहरे पे कसावट लाएगा और आपकी त्वचा को झुर्रियों से भी बचाएगा। इस face pack से दाग धब्बे, सन टैन भी दूर होंगे, साथ ही आपके चेहरे का जो कॉम्प्लेक्शन है, स्किन का जो टेक्सचर है वो भी इम्प्रूव होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि इस face mask को कैसे रेडी करना है। दोस्तों, यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक चम्मच बेसन लिया है। बेसन आपके चेहरे से इम्प्योरिटीज़ को निकाल कर आपके चेहरे पे आपके चेहरे को क्लीन करता है और साफ़ सुथरा बनाता है। दूसरा जो इंग्रेडिएंट है वो है चंदन पाउडर। एक चम्मच चंदन पाउडर मैं लूँगी। पतंजलि का चंदन पाउडर है, आप किसी भी ब्रांड का चंदन पाउडर ले सकते हैं। चंदन पाउडर आपके चेहरे से इम्प्योरिटीज़, डर्ट, डलनेस को अच्छे से रिमूव करता है, साथ ही यूवी रेज से आपके फेस को जो हार्म हुआ है उससे भी यह आपके फेस को बचाता है। दोस्तों, जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है हल्दी। यहाँ पर हम एक चुटकी हल्दी लेंगे। हल्दी में विटामिन सी होता है जो कि आपके स्किन को एक्सफोलिएट करने में मदद करता है। साथ ही हल्दी आपके सौंदर्य के दृष्टि से भी बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है वो है ऑरेंज जूस। यहाँ पे मैं फ्रेश ऑरेंज जूस ले रही हूँ। आपको उतने मात्रा में ही ऑरेंज जूस लेना है जिससे कि आपका जो पेस्ट है वो face mask जो है वो लिक्विड ही ना बने, थोड़ा थिक ही रहे। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है वो है लेमन जूस। लेमन जूस यहाँ पे मैं दो से चार बूंदे ले रही हूँ। लेमन जूस जो है आपके चेहरे से एक्स्ट्रा ऑयल को रिमूव करता है, बैक्टीरिया को भी ख़त्म करता है और लेमन जूस बहुत ही कमाल की चीज़ है क्योंकि ये आपके चेहरे से दाग धब्बों को भी दूर करता है। दोस्तों, जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है गुलाब जल। यहाँ पे मैं तीन से चार बूंदे गुलाब जल की ले रही हूँ। गुलाब जल जो है वो आपके स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है, एक्ने को कंट्रोल करता है, स्किन को टोन करता है, साथ ही आपके स्किन को हाइड्रेट करता है, स्किन को कूलिंग इफेक्ट देता है, सन टैनिंग को भी दूर करता है और पिंपल्स की जो प्रॉब्लम है उसे भी दूर करता है।
दोस्तों, यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। इन केस अगर आपको नींबू सूट ना करता हो तो आप नींबू का रस स्किप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए आपकी face pack की। अब हमारा face pack रेडी है। इसे लगाने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि आपका जो चेहरा है वो क्लीन होना चाहिए, धुला हुआ होना चाहिए, फेस वॉश से कोई भी मेकअप आपके स्किन पे लगा हुआ नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह से आपको पूरे फेस मास्क को अपने पूरे स्किन पे इवनली लगा लेना है। ये जो फेस मास्क है ये आपके स्किन से टैनिंग को दूर करेगा और आपके स्किन को एक्सफोलिएट भी करेगा और आपके स्किन को हेल्दी बनाएगा। साथ ही यह आपके स्किन को मॉइस्चराइज करता है, स्किन की जो एंटी एजिंग की तरह ये काम करता है आपके स्किन पे। ये face pack आपके बड़े-बड़े रोम छिद्रों को मिनिमाइज़ करने का भी काम करेगा। ऑरेंज में सिट्रिक एसिड होता है जो कि आपको पिंपल फ्री स्किन बनाकर देता है। तो यहाँ पे मैंने फेस मास्क अपना लगा लिया है और इसे 10 मिनट तक के आपको सुखा लेना है। उसके बाद आपको नॉर्मल वाटर से इसे वॉश कर लेना है। उसके बाद एक क्लीन टॉवल की मदद से आपको इसे पैट ड्राई कर लेना है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने अपना चेहरा धो लिया है, धोकर पैट ड्राई कर लिया है और वॉश करने के बाद आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। ट्रस्ट मी गाइस, इससे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है, काफ़ी इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट मिलता है। टेस्टेड एंड ट्राइड रेमेडी है, तो आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। क्योंकि ये फ्रूट मास्क है तो ये किसी भी तरह का इसमें केमिकल नहीं है जो कि आपके स्किन को हार्म पहुंचाए। बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है, नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना होम रेमेडी है, तो एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। इसे आप वीक में दो बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये आपके फेस को बहुत ही अच्छा ग्लोइंग बना देगा, आपके फेस को हेल्दी बनाएगा, आपके चेहरे को मॉइस्चराइज भी करेगा और निखार तो आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन कितनी प्यारी लग रही है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी, वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।